आज के इस वीडियो में एक बहुत बड़ी खुश्कवरी में आपको बताने वाला हो क्योंकि इस खुश्कवरी से हो सकता है कि आपके जो वैक्शिनेशन की डिपेंडेंटन्टा है वो खतम हो जाए यानि कि आप जो वैक्शिनेशन करवा रहे हैं उसमें वी जो वुश्टर डूज लगता है उसकी जरूरत नहीं पड़े ऐसा देखने को मिला है यूएस से एक इस्टडी सामने आई है जो कि बताती है कि जिन पेसेंट्स को एंटी वाडिस बन चुकी है तो एंटी वाडिस के बाद में उन्हें वुश्टर डूज लगवाने की जरूरत नहीं पड़ेगे तो फ्रेंट्स एंटी वाडिस क्या है ये माँ मशला समझेंगे उसके बाद हम समझेंगे कि वुश्टर डूज क्यों जरूरी होता है और वुश्टर डूज क्यों लगवाना चाहिए और अगर हमारे वाडिस में इस श्टडी की एसाब से देखा जाए तो वुश्टर चीज से लड़ना है अगर हमें किसी चीज से लड़ना है या किसी वाइरस से लड़ना है किसी फंगाई से लड़ना है किसी वैक्टिरिया से लड़ना है तो उसके लिए हमें अपने सरीर में एक फोर्स तयार करना होता है समझ रहें एक सैना तयार करनी होती है और उस सैना स जब कोई वाइरस कोई फंगय कोई वैक्टिरिया लड़ेगा तो ऐसी सिचुएशन में वो हार जाएगा क्योंकि हमारे पास आल्रेडी पहले से सैना हमने रेडी रखी ते तैयार करके रखी ती जिससे कि हमारी सैना उसको खत्म कर देगे यह होता है एंटिवाडी बस इतना स समझ गया तो आपके लिए काफी है हमारे व्लेडंड के अंदर wc होता है लिंफोषिट निविंखा लेइdz開 ग्म यहाँ पैरमीटर्स आपको sibc report में देखने को मिल जाते हैं अब यह जो रिपॉट होती है इस रिपॉट में आपको अपनी इम्मिटी के वारे में समझ में आजाता है कि हमारी जो immunity है वो B खोरी है, कंजोर है ठीक ठाक है या नहीं है तो जब भी हमारे सवीर के अंदर कोई भी infection जाएगा तो उसके लिए हमारे अंदर immunity strong होना जरूरी है, T lymphocytes है V lymphocytes है, T kitty cells है, B cells जो होते हैं उनका होना, मजबूती से खड़े होना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो ये क्या होता है कि जैसा virus हमारे वाडी के अंदर जाता है उसके against हमारे वाडी, anti-vodies को बनाना start कर देती है anti समझेगा, anti आप सब्द मेरे सब्सद समझ रहे हो किसी के against होना ठीक है, anti मतलब की अगर एक example से आपको मैं दो कि मेरा एक friend है और वो कोई भी काम करता है तो मुझे पसंद नहीं आता, मैं उसका anti हूँ या वो कोई काम करता है तो मुझे पसंद नहीं आता, मैं उसके anti हूँ ठीक है, तो हम दोनों में compatible कोई भी चीज नहीं है है ना, कोई भी चीज एक समान नहीं हो पा रही है वो कोच अलग करना चाह रहा है तो मैं कोच अलग करूंगा मैं उससे और ज़्यादा इस्टाउं करूंगा तो ये सारी चीज़ें जो एक example के तोर पर बता रहा हूँ लेकिन simple example मैंने आपको दे दिया है कि जब भी हमारे body के अंदर, शरीर के अंदर, blood के अंदर कोई infection जाएगा तो वहाँ पर हमें anti-body सेना की जरूरत पड़ेगी क्योंकि उससे हमें मारना है जैसे हमारे borders पे हमारे soldiers खले हुए हैं ये जो soldiers हैं ये कितने मेहनत करते हैं चाहे रात हो, चाहे दिन हो कितने भी धूप हो, कितने भी बारेश हो कितने भी ठंड हो ये border पे अपने तैनाती रखते हैं क्यों? क्योंकि हमारे देश के अंदर कोई ऐसा आतंगवादी है या कोई ऐसा ब्यक्तिन घोसा है हमारे देश के लिए हाने कारक को तो उसको वहीं की वहीं रोक लेंगे ठीक है? तो इसलिए हमारा force वहाँ पर लगा हुआ है इंडिया ना आर्मी है है ना? कफी जारे ऐसे force हैं हमारे इंडिया के जो बहुत ज़्यादा मेनत करते हैं और इसी तरीके से हमारी वाड़ी में एंटि वाड़ी होता है इम्मुनिटी होना बहुत ज़्यादा जरूर है आई होब की इम्मुनिटी आप समझ गए होंगे अब एंटि वाड़ी बनने के बाद ये कई पिसेंट्स के अंदर 6 मनी तक रह सकता है कई के अंदर एक साल तक रह सकता है और कई के अंदर ये पूरे जिंदिगी बार रह सकता है कोई भी इसकी पुकता अभी जानकाली नहीं है और जिस मरीज को ये जिंदिगी बार रहने वाला है तो उसके लिए बहुत अच्छी ख़बर है क्योंकि उसको Worcester dose लगवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी ऐसा study में देखने को मिला है अब ये आगे कितना confirmation इसका होता है ये study आगे कितना progress करती है कितना आगे जाती है ये देखने के वाले time में हमें आफको आने वाले समय में पता लगेगा लेकिन अगर ये सही है तो कहीं न कहीं हमें थोड़ी सी राहत मिलेगी और Worcester dose का भी काम यही होता है कि हमें लंबे समय तक infection से बचा के रखना Worcester dose भी जरूरी था अब हाला कि Worcester dose की जो है वो trials चल रही है कि Worcester dose अगर कितने दिन बाद लगाए जाए तो क्या होगा या किस patient को लगाना चाहिए किसको नहीं लगाना चाहिए यह सारी चीज़ा भी इस्टड़ी Worcester dose को favor में चल रही है देखते हैं कि रिजल्ट कितने जल्दी आते हैं और क्या result होते हैं लेकिन इस्टड़ी यही है कि जिन patient को immunity वन चुकी है उनको Worcester dose की हो सकता है कि जरूरत ना पड़े जो कि पिसंट तो कि उनकी self immunity उतनी है जो infection virus को खदम कर सकती है तो खुश्यार रहे है वेक्टिरिया वाइरस से और आज की समय में जो environment पे वेक्टिरिया वाइरस है वो तो ठीक है लेकिन हमारे आसपास हम मैंसे ही कुछ लोग ऐसे हैं जो virus का काम कर रहे है वेक्टिरिया का काम कर रहे है तो उनसे बचना बहुत ज़्यादा जरूरी है उनसे बचना बहुत ज़्यादा जरूरी है इस बात को आप अच्छे तरीकी से समझ लेजेगा पहचानिये कौन virus है कौन bacteria है कौन fungi है समझने के कोशिस केज़े क्योंकि लोग वाग कहीं भी कोई भी मौका नहीं छोड़ रहे बस समझ रहे हैं कहीं भी कोई भी व्यक्ति मौका नहीं छोड़ रहे बस आना चीए, मुर्गी फसना चीए, बस ये सोच रहे हैं सब लोग, तो मैं आप सभी से निवेदन करूँगा, कि ऐसे लोगों से दूर रहें, जो आपको नुक्षान पहुचा सकते हैं, आपको परिशान कर सकते हैं, और खूर सकें, तो आप मैं से अगर कोई ऐसा है, जो गलत रास्ते पर अगर बाई मिस्टेकर चला गया हो, तो मैं उससे निवेदन करूँगा, कि अपने फैमिली की तरफ जरूर देखें, और यह जो जितने विए बुरे काम हैं, वो छोड़ दें, क्योंकि समय का पहिया जो होता है, वो बदलता रहता है, ठीक है, गुड़ न सब्सक्राइब करें, और वीडियो को जरूर शेयर करें, अपना प्यार जरूर दे, इस वीडियो में हर एक कमेंट का रिपलाई में आपको करूँगा, तो इस वीडियो को अंतो तक जरूर देखना, अगर आपका कोई प्रेशने हैं, तो मुझे कमेंट सक्से में जरूर पूशने, नमस्कार, थैक्स वाचिंग हेवनाई से, जैहिन, कर giंता हूँ करूँ ह हूँ एसे ला swagने है काउँ नमस्कार पक करका रिफलाई में हरूछत, कर देखने हमें आपका में stocks स्कुन कार दोआजे हैं, चर्वस